नमस्कार दोस्तों, मैं धर्मेंद्र प्रताप सिंह, आप देख रहे हैं फरीदाबाद लेटेस्ट न्यूज़। दोस्तों, आपको जिस चीज़ का इंतज़ार था वो ऑर्डर आ गया है। हरियाणा में लॉकडाउन बढ़ा दिया गया है, लेकिन अब की बार कई सारे बदलाव किए गए हैं। मैं आपको बताऊंगा क्या-क्या बदलाव किए गए हैं। और बहुत सारे लोग इंतज़ार कर रहे थे कि अब की सरकार ढील दे, लोगों को रोज़गार करने का मौका मिले, अपनी दुकानें खोलने का मौका मिले। जिम वाले इंतज़ार कर रहे थे कि जिम खोलने की परमिशन मिले, उनके लिए खुशखबरी है। अब मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि ऑर्डर इंग्लिश में है, मैं आपको हिंदी में बताऊंगा क्या-क्या बदलाव किए गए हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, लॉकडाउन 21 जून को 21 जून तक के लिए बढ़ा दिया गया है। 21 जून सुबह 5 बजे तक एक हफ्ते के लिए बढ़ा दिया गया है। मैं आपको बताता हूँ क्या-क्या बदलाव किए गए हैं। जैसा कि मैंने कैप्शन में लिखा है, ऑड इवन सिस्टम को समाप्त कर दिया गया है। जो दुकानें ऑड इवन सिस्टम से खुल रही थी वो सिस्टम अब समाप्त हो गया, यानी कि सभी दुकानें रोज़ाना खुल सकती हैं। इसके अलावा एक बहुत बड़ा बदलाव ये किया गया है, दुकानों के खुलने का टाइम जो है छः बजे तक का था, अब वो बढ़ाकर आठ बजे का कर दिया गया है। जो ऑर्डर है, ऑर्डर में दुकानों को खोलने का समय आठ बजे तक के लिए कर दिया गया है। मेरे पास ऑर्डर है, ये देखिए, और मैंने अपने पेज पर वैसे ऑर्डर अपलोड कर दिया है, लेकिन इंग्लिश में ऑर्डर है तो आप लोग वहाँ भी देख सकते हैं। हाँ, लेकिन इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूज़न ये है कि जो हरियाणा का डीपीआर है, हरियाणा डीपीआर जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है और जिसने ये ऑर्डर पब्लिश किया है, उसने ट्वीट में जो है सात बजे लिखा हुआ है। मैं आपको दिखाता हूँ, दुकानों के खुलने का समय सात बजे उसने लिखा है ट्वीट में, लेकिन ऑर्डर में दुकानों के खुलने का समय आठ बजे का लिखा गया है। तो मैं वही बताऊंगा जो ऑर्डर में लिखा गया है। हो सकता है उनके ट्वीट में कुछ मिस्टेक हो गई हो, लेकिन ऑर्डर में दुकानों के खुलने का टाइम आठ बजे का है, आप लोग ऑर्डर में देख सकते हैं। तो अब मैं बताता हूँ और क्या बदलाव किए गए हैं। तो पहले तो मैंने आपको ये बताया, सभी दुकानों के खुलने का समय नौ बजे से शाम आठ बजे तक के लिए कर दिया गया है। दूसरा है, जो मॉल्स हैं वो दस बजे सुबह से आठ बजे शाम तक के लिए खुलेंगे। रेस्टोरेंट वगैरह, रेस्टोरेंट और बार्स ये भी जो पहले उनका तय समय था दस बजे से रात दस बजे तक खुलेंगे, fifty percent capacity, seating capacity के साथ। आ, और जो रिलीजियस प्लेसेस हैं वो खुलेंगे, लेकिन 21 लोग ही वहाँ पर जुट सकते हैं, ज़्यादा भीड़ अलाउड नहीं है, जो पहले का ऑर्डर था। इसके अलावा corporate office are permitted to open with 50 percent attendance after adopting requisite social distancing norms, regular sanitization and Covid appropriate behaviour norms. और इसके अलावा जो शादी समारोह में जो गैदरिंग थी और अंतिम संस्कार में जो गैदरिंग थी उसको 21 परसेंट किया गया, यानी कि 21 लोग ही शादी समारोह में जुट सकते हैं, अंतिम संस्कार में 21 लोग ही जुट सकते हैं। ये पहले वाला जो ऑर्डर था वही सेम है। और इसके अलावा जो शादी समारोह के इतर गैदरिंग होती है, जैसे नेताओं के कार्यक्रम हो गए, रैलियां हो गई, सामाजिक कार्यक्रम हो गए, उसमें 50 परसेंट लोग जुट सकते हैं। इसके अलावा club houses, restaurant, bars of the golf course are allowed to open with 50 percent seating capacity from 10 A M to 10 P M with adherence to requisite social distancing and other से वही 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 रूल है, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा। अच्छा, जो जिम वाले हमारे भाई थे वो सुबह से मुझे फ़ोन कर रहे थे, उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। ऑर्डर में लिखा है gyms are allowed to open from six A M to eight P M, यानी जिम छः बजे सुबह से आठ बजे शाम तक के लिए खोल सकते हैं विथ फिफ्टी परसेंट कैपेसिटी, यानी कि अगर जिम में पचास लोग आ सकते हैं तो पच्चीस लोग ही उसमें आ सकते हैं, मतलब फिफ्टी परसेंट कैपेसिटी होनी चाहिए, यानी कि आधे लोग ही जिम में जाएं। जिम खोलने को परमिशन मिल गई है, बहुत खुशी की बात है, क्योंकि हमारे जिम वाले जो दोस्त हैं वो बहुत परेशान थे, उनकी दो तीन महीने से बिल्कुल काम बंद हो गया था, तो जिम भी खोल सकते हैं, बहुत बड़ी खुशखबरी है। All production units, establishment, industries are permitted to function, however they shall strictly, मतलब जितनी भी इंडस्ट्रीज थी कारपो वो उनको फंक्शन करने के लिए अलाउ कर दिया गया है, यानी कि अब पूरी इंडस्ट्री खुल सकती हैं। तो ये स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस वगैरह भी खुल सकते हैं, जो पीछे का ऑर्डर था वही अभी भी लागू है। तो बहुत बड़ी खुशखबरी की बात है, मैंने पूरा ऑर्डर हिंदी में पढ़ लिया, आप लोग इंग्लिश में पढ़ सकते हैं। अब दुकानें आठ बजे तक खुलेंगी, सोशल डिस्टेंसिंग वगैरह का पालन करना होगा, जिम भी खुल सकते हैं, सभी इंडस्ट्रीज़ खुल सकती हैं। तो बहुत अच्छी बात है, करीब करीब लॉकडाउन एक तरह से आ, मतलब अनलॉक हो गया है, लॉकडाउन अनलॉक हो गया है। अब सभी दुकानें भी खुल सकती हैं, जिम भी खुल सकते हैं, लेकिन गैदरिंग नहीं हो सकती। शादी में या इक्कीस लोग से ज़्यादा नहीं जुट सकते, अंतिम संस्कार में इक्कीस लोग से ज़्यादा नहीं जुट सकते, रैलियों में, सामाजिक कार्यक्रमों में फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं जुट सकते। तो ये बड़े बदलाव हैं। आप लोगों ने ऑर्डर पढ़ा, शेयर भी किया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
ऑर्डर ऐसे समय पे आया, मैं भोजन कर रहा था, तो भोजन छोड़कर मैं आपको ऑर्डर बता रहा हूँ, आप लोग शेयर ज़रूर करें। सुबह से आप लोग इंतज़ार कर रहे थे इस ऑर्डर का, तो बहुत अच्छी खुशखबरी है। सरकार ने राहत दी है, लॉकडाउन को बहुत हद तक ख़त्म किया है, सभी दुकानें खुल सकती हैं, आप लोग जो है अपना काम कर सकते हैं, नौकरी पे जा सकते हैं, बहुत अच्छी बात है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और स्कूल के लिए मैं भूल गया, सॉरी, मैं स्कूल के लिए बताता हूँ। स्कूल नहीं खुलेंगे और सभी college, coaching coaching institutions, ITIs, libraries and training institutes whether government or private shall remain closed till further orders in the state. यानी कि कोई भी शैक्षणिक संस्थान नहीं खुलेंगे, लाइब्रेरीज नहीं खुलेंगी, कॉलेज नहीं खुलेंगे, कोचिंग संस्थान नहीं खुलेंगे, कोई भी ये शैक्षणिक संस्थान नहीं खुलेंगे, स्कूल नहीं खुलेंगे। तो ये भी एक खबर है, ये पहले भी बंद थे तो अभी भी बंद है, इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सबको पता चल जाए। जो इंग्लिश नहीं समझते, जिन्होंने इंग्लिश वाला ऑर्डर नहीं समझा, उनको भी ये समझ में आ जाएगा। तो आप लोग ज़रूर शेयर करें। मैं विदा लेता हूँ, भोजन करने जाता हूँ। नमस्कार, जय हिंद।